और पी नहीं बचा तो कौन सा बनेगा अपना? d pi p pi. और ये कितना बनेगा? दो। Hello everyone, welcome back to the channel. I hope you are doing fine. तो आज के वीडियो में हम एक सुपर ट्रिक देखने जा रहे हैं जिससे हम किसी भी कंपाउंड में पता करने वाले हैं कि कितने p pi p pi और कितने d pi p pi bonds हैं। तो ये काफ़ी आसान सा ट्रिक होने वाला है और इस वीडियो को देखने के बाद आपको इस टाइप के प्रॉब्लम में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो सबसे पहले हमें दो तीन चीज़ें आनी चाहिए। हमें पता है पी में कितने ऑर्बिटल होते हैं, तीन, और डी में कितने, पाँच। ये P X P Y P Z ऐसे। और हमें स्ट्रक्चर ड्रॉ करना आना चाहिए, इन सारे कंपाउंड्स का स्ट्रक्चर ड्रॉ करना आना चाहिए। अगर नहीं आ रहा है आपको फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, हम बताने वाले हैं सारी। और हाइब्रिडाइजेशन पता होगा तो स्ट्रक्चर ड्रॉ करने में आसानी होती है। और हाइब्रिडाइजेशन हम निकालते हैं bond pair plus lone pair, उसके बाद सम जो आता है उसके अकॉर्डिंग अपन बताते हैं कि वो एस पी है, एस पी टू है या फिर कोई और। तो ये जो मैंने छः प्रॉब्लम्स लिए हैं ये बहुत ही कॉमन है, आपको हर जगह मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं अपने पहले प्रॉब्लम से। तो सबसे पहले हम एस ओ टू का हाइब्रिडाइजेशन लिखने वाले हैं। तो इसके लिए हमें पता करना होगा कि सल्फर के आउटर मोस्ट में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, छः, राइट। ओके, अब हमें हाइब्रिडाइजेशन लिखने के लिए क्या चाहिए, bond pair plus lone pair. Okay, और यहाँ पे कितना, दो ऑक्सीजन है तो दो बॉन्ड बनाएगा, लेकिन ऑक्सीजन के दो बॉन्ड को बनाने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, टू इंटू टू फोर, लेकिन अपने पास कितना है, सिक्स इलेक्ट्रॉन। तो फोर इलेक्ट्रॉन उसमें चला गया तो अपने, अब अपने पास बचा कितना, दो इलेक्ट्रॉन, और दो इलेक्ट्रॉन में कितना लोन पेयर होगा, एक लोन पेयर। तो two one, two plus one कितना आता है, थ्री, थ्री है, इसका मतलब क्या, अपना हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू आया है। तो इन इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग अगर हम स्ट्रक्चर ड्रॉ, ड्रॉ करें एस ओ टू का, तो ये कुछ ऐसा आने वाला है, दो बॉन्ड पेयर और एक लोन पेयर, राइट। तो मैंने बताया क्या था, पी अपने पास तीन होते हैं, राइट, और हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू है, तो यहाँ पे दो पी यूज में आ चुके हैं। ओके, तो अब अपने पास बचा कितना, एक पी बचा है मेरे पास। तो पहला जो पी पाई बॉन्ड होगा वो कौन सा होने वाला है अपने पास, p pi p pi. Okay, यहाँ पे दो pi bonds हैं, तो अपने पास जो पहला आने वाला है वो p pi p pi, क्यों, क्योंकि एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है तो मेरे पास एक पी बचा हुआ है, टोटल पी होते हैं तीन, तो एक जो आएगा अपना p pi p pi आएगा। और ये जब p pi p pi आ गया तो अपने तीन पी यूज में आ गए, राइट। तो अब अपने पास पी तो बचा नहीं, तो अपना नेक्स्ट जो पाई बॉन्ड आएगा वो कौन सा आएगा, d pi p pi, और इसका कितना नंबर है वो भी एक ही है। तो नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं और क्लियर होने वाला है अपना। फिर से इसके आउटर मोस्ट में छः इलेक्ट्रॉन और यहाँ पे माइनस टू चार्ज है, तो टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने, एट। फिर से लिखो bond pair plus lone pair, right. तो बॉन्ड पेयर अपने पास कितने, चार ऑक्सीजन, तो चार बॉन्ड आ गए, राइट। और चार बॉन्ड को बनाने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन्स चाहिए ऑक्सीजन के, चार बॉन्ड्स को बनाने के लिए eight electrons, four into two eight, और एट इलेक्ट्रॉन्स ही अपने पास, तो लोन पेयर अपना कितना आने वाला है, जीरो। और इस तरह अपना हाइब्रिडाइजेशन जो आएगा वो आएगा एस पी थ्री। तो अगर हम S O four two minus का स्ट्रक्चर ड्रॉ करें तो वो कुछ ऐसा आने वाला है अपने पास, O minus O minus double bond O double bond O, right. यहाँ पे भी कितने, दो pi bonds हैं अपने पास। अब स्ट्रक्चर जो कि हम अपना आया है हाइब्रिडाइजेशन वो कितना है, एस पी थ्री, यानी कि मेरे तीन पी थे और तीनों यूज हो चुके हैं, तो अब मैं अपने पास पी बचा ही नहीं, तो जो भी यहाँ पे आप पाई बॉन्ड बनेगा वो कौन सा बनने वाला है, d pi p pi. P बचा ही नहीं तो हम यूज कर ही नहीं सकते, और पी नहीं बचा तो कौन सा बनेगा अपना, d pi p pi, और ये कितना बनेगा, दो।
ओके, काफ़ी सिंपल है। अपना तीसरा है एस ओ थ्री, इसमें भी सल्फर के आउटर मोस्ट में सिक्स इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे भी अपन लिखते हैं bond pair plus lone pair, right. तो ऑक्सीजन तीन है तो तीन बॉन्ड पेयर, लोन पेयर कितना बचा, टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं सिक्स, बॉन्ड पेयर तीन, तो तीन ऑक्सीजन के बॉन्ड्स बनाने के लिए छः इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, तो लोन पेयर अपना कितना बचा जीरो, तो हाइब्रिडाइजेशन अपना तीन आने पे क्या आ जाता है एस पी टू। अब ड्रॉ करते हैं इसके स्ट्रक्चर को, तो तीन बॉन्ड पेयर है और लोन पेयर जीरो, तो ये कुछ इसका स्ट्रक्चर आ गया एस पी टू। तो क्या अपने पास पी बचा है? यस, पी बचा हुआ है, अपने पास एक पी बचा हुआ है, तो एक बॉन्ड जो अपना बनने वाला है वो पी पाई पी पाई बनने वाला है, कितना एक। अब pi bonds हैं कितने यहाँ पे तीन, तो बाकी का जो दो बचा है वो d pi p pi बनेगा। क्यों बनेगा? क्योंकि यहाँ पे पी कितना है दो, एक पी और यूज़ कर लिया तो पी तो अपने खत्म, उसके बाद पी खत्म हो जाने के बाद जो भी बच बनेगा वो d pi p pi बनेगा, और कितना बनेगा दो बनेगा, क्योंकि यहाँ पे एक दो तीन पाई है, राइट। अब तो मैं चाहूँगा कि इस फोर्थ प्रॉब्लम को आप खुद से ट्राई करो वीडियो पॉज करके, वैसे मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे कार्बन के आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, चार आउटर मोस्ट में। ओके, यहाँ पे भी लिखते हैं अपन bond pair plus lone pair, यहाँ पे बॉन्ड पेयर दो, ऑक्सीजन के दो बॉन्ड्स बनाने के लिए चार इलेक्ट्रॉन्स, यानी कि लोन पेयर कितना जीरो, जीरो आने के बाद एक पी एक एस, अपना हाइब्रिडाइजेशन एस पी आ गया, राइट। तो यहाँ पे जो स्ट्रक्चर बनेगा कार्बन सी ओ टू का वो कुछ इस तरह बनेगा, दो बॉन्ड जीरो लोन पेयर और दो यहाँ पे पाई है। ओके, तो ये कौन सा बनने वाला है, अपने पास कितने पी, पी बचे हुए हैं, एक पी तो यूज हो रखा है एस पी में, तो अपने पास दो बचा है और दो ही यहाँ पे क्या है pi bonds है, तो दोनों जो अपना बनने, बनने वाला है वो कौन सा बनने वाला है, पी पाई पी पाई। अब नेक्स्ट प्रॉब्लम में अपना क्या दे रखा है एक्सी ओ थ्री, तो जेनॉन के आउटर मोस्ट में जो होते हैं वो एट इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो यहाँ पे भी हम लिखेंगे bond pair plus lone pair. तो यहाँ पे बॉन्ड पेयर कितने, तीन ऑक्सीजन है तो तीन बॉन्ड, अब लोन पेयर खोजना है हमें, तो तीन ऑक्सीजन के बॉन्ड्स बनाने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, छः, थ्री इंटू टू सिक्स, और अपने पास कितने इलेक्ट्रॉन्स बच गए हैं दो, दो इलेक्ट्रॉन्स बचने पे एक लोन पेयर बन सकता है, तो थ्री प्लस वन कितना होता है फोर, फोर आने का मतलब क्या एस पी थ्री, राइट।
तो स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं हम। तो यहाँ पे अपने पास एक लोन पेयर है और तीन बॉन्ड्स हैं, तीन pi bonds हैं।
और यहाँ पे जो हाइब्रिडाइजेशन आया है अपना वो आया एस पी थ्री, यानी कि अब मेरे पास कोई भी पी नहीं बचा, क्योंकि पी तो अपने पास तीन ही होते हैं, राइट। तो जो भी बनेगा अब तीन के तीन जो बनेंगे वो कौन से बनने वाले हैं, d pi p pi. Last problem पे आते हैं, X O three F two, xenon कितने एट इलेक्ट्रॉन्स आउटर मोस्ट में, इसके भी हाइब्रिडाइजेशन को लिखते हैं bond pair plus lone pair पे। तो यहाँ पे बॉन्ड्स कितने बन रहे हैं, three plus two five, okay, इसमें से ऑक्सीजन के कितने हैं थ्री, तो ऑक्सीजन के तीन बॉन्ड्स बनाने के लिए कितने चाहिए सिक्स इलेक्ट्रॉन्स, राइट। और सिक्स इलेक्ट्रॉन्स उधर चला गया और दो बॉन्ड और बनाने के लिए दो इलेक्ट्रॉन्स और चाहिए, तो यानी कि एट के एट इलेक्ट्रॉन्स हमारे काम में आ चुके हैं। तो अब अपने पास लोन पेयर जो बचेगा वो कितना जीरो। तो अब इसके अकॉर्डिंग हम बनाते हैं अब इसका स्ट्रक्चर। तो जेनॉन, राइट, ये ओ ओ ओ हो गया, हाइब्रिडाइजेशन यहाँ पे क्या आ जाएगा अपना S P three D, three plus one four one five, right. तो अब क्या इसमें कोई सवाल उठता है क्या पी पाई बनने का? नहीं, क्योंकि यहाँ पे तो पी तीन थे, तीन तो यूज़ कर लिए गए, तो जो भी बनेगा एक दो तीन, तीन कितने, कौन सा बनने वाला है, d pi p pi. तो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो कमेंट में ज़रूर बताना हमें कि कैसा लगा आपका वीडियो, आपने अगर कुछ सीखा है इस वीडियो से तो। और आपको बाकी तो लाइक करना होता है, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.